तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल MD Classes को और क्लिक करिए बिल आइकॉन पे इंपोर्टन एजुकेशन वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में देखें दोस्तों यहाँ पर बात कर रहे हैं आरर भी NTPC के पेपर प्रिमियस इयर के पेपर के बारे में वहाँ पर हम आपसे डिस्क्स कर रहे हैं हमने नियुक्त को और स्पीपर इंसर हैं तो उ। सभी को आम आपके साथ यहाँ पर discuss कर लेंगे आज देखिए यहाँ पर पहला question जो कह रहा है GKGS का पहला question है निमलिखित में से कौन सा vitamin रक्त के ठक्के बनाने में महतुपूर भूमी का निभाता है कौन सा ऐसा के रहा है वह इस कोशचन के कार्डिंग गरा है वीटमीं लॉइसे से कॊंण सा रोग होता है इसा कमी מן प्राप्त होता है ह हो जाता है ठीक है और कूल की है और का गता है यह हमें प्राप्त होता है है धूप से हमको कहां से मिलता है धूप से मिलता है धूप में आप बैठेंगे शरीर में यह बनेगा इसकी कमी से अस्तिजीडता यानि रीकेट्स रोग या सूखा रोग इसकी कमी से हो जाता है ठीक है तो अब आगे बढ़ते हैं विटमिन एक बात कर लेते हैं, vitamin A का क्या नाम होता है, vitamin A ka Rلام Rasonae naam होता है, retinol, इसको कहा से मिलता है, यह मतलब liver में कठा होता है, ठीक है, इसकी कमी से कौन से रोग होता है, विटमिन एक कमी से इसकी कमी से होता है रताओधी रोग और पीले फल में ये मुख्य रूप से पाया जाता है और पीले फल कास करके आम में आम के फल में ये काफी ज़्यादा पाया जाता है और अगर हम बात करते हैं विटमिन ए की जो आपके option D में दिया गया है तो विटमि से काफी मतलब नपुन सकता का रोग होता है ठीक है और चलते हैं आगे देखते हैं अगला कोश्चन आज देख लेते हैं अगला कोश्चन कौन सा है इसका सही आंसर जो दिया गया है यह दिया गया है विटमिन B12 है अगला कोश्चन देख़े सबरे कार्ठिक के बारे में पूछा है सबरे कार्ठिक कौन हैं तो यहां पर आपको जो ओपन दिया गया है सबरे कार्ठिक के बारे में एस प्रिसिद भारतिय कराटे चैम्पियन लग्भी खिलाड़ी किरकाट किलाड़ी कि burner चार है कबडडी चैंपियन यह चार आप्छनस आपको दिए गए है तो जो दूसर यह आपका प्रसिद्ध भारतिय कराटे चैंपियन यह चीज तहीं आंसर है आपका यह देखिए ASEAN Games में, इन्होंने 2010 में ASEAN Games हुआ था, वहां पे इन्होंने Karata Champion यह हुए थे और बाकि उसके बाद भी इन्होंने कई प्रतियोगिता हैं, जीती भारत का प्रतिनिद्ध तो कई प्रतियोगिताओं में सबरीकार्तिक ने किया, इसलिए ये पूश्चन आप से पूछा गया था, जैसे जो खिलाड़ी यहां पर आपके limelight में हो, तो उनके बारे में जान लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि उनके बारे में पूछा जा सकता है, किसी ना किसी एक्जाम में जरूर पूछ लिया जाएगा, ठीक है, तो यह सारी चीजें, दो सो टीटन्टे खेलने वाली पहले टीम काउंसी बनी है, तो यह सारी चीजें आपको देख लेना है, मुंबाई इंडियन सही आंसर है उसका, तो गोड़ सारी चीजें आप देख लिए, देखे, अगला क्वेस्टन आपसे कह रहा है, मकर संक्रांती क्या है, मक मकर संक्रांती, चंद्र करहाण है, भी आउसन में कह रहा है, फसल काटने का तेवहार है, मकर संक्रांती, सी कह रहा है, पतंग महोत्सव, अडि कह रहा है, कट पुतली का तमासा है, तो मकर संक्रांती क्या होता है, जब सूर्य दच्छिडायन से उत्तरायन में प्रवेस करत तोसे को कहा जाता है मकर संक्रांती ठीक है जिसको खिचड़ी भी चीज यह क्या अलग की,ote चलते हैं अगले कोस्चेन की तुरफ हमारा अगला कोस्चन है देखे यह वारा कोस्चन जो है यह कह रहा है 16 110 में गया लीली और गया लीलीड़ा की गई खोज में गयालीलियन की चंद्रमाओं की संख्या कितनी है यह चीज़ आप से यह पर पूछ रहा है ठीक है तो इसका सही आंसर क्या है A option में आपसे कह रहा है A option कह रहा है आपसे 2, B option कह रहा है 3, C option 4 और D option कह रहा है 5 तो इसका सही आंसर जो है C option में 4 जो कह रहा है ये सही आंसर इस चारों का नाम क्या था इसका पहले का नाम था I.O दूसरे का नाम उर्वरी रहना को चलते हैं इसी प्रकार से चीजों को देखते रहना आपको और चलते हैं इसी प्रकार से अंगले कुर्म, सुन्नेड डिग्री सैंटी ग्रेट कीटिनी डिग्री वारेन हाइट के बेराबर होता है सबसे पहले तो को यह जानना है कि centigrade को Fahrenheit पे बदलने का फॉर्मूला क्या होता है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है c equal to 5 by 9 उसके बाद bracket में f minus 32 f minus 32 इसका फॉर्मूला होता है ठीक है अब यहां पर आपका जब c equal to 0 हो गया c equal to जब आप 0 करेंगे तो यहां पर 9 से इंटू करेंगा 9 इधर ले करके आएंगे आप 9 क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आपका 0 नीचे 5 ले करके आएंगे यह भी हो जाएगा 0 तो इधर आपका क्या बचा 0 बराबर f minus 32 यह आपका बचा तो f minus 32 बराबर 0 आपका है तो 32 को इधर ले करके आएंगे तो f बराबर आपके हो जाएगा यह बराबर 32 तो यह आपका बराबर 32 सही आंसर हो जाएगा 0 degree centigrade कितने Fahrenheit के बराबर होगा 32 Fahrenheit कि बराबर होगा आपका डी ऐप्सन में जो कहा गया है यह बिलकूर important formula होता है इसको आप मतलब note कर लिए इस पर practice भी कर लिए क्योंकि काफी ज़्यादा पूछा जाता है लगभग एक question तो पूछी लिए जाता है हर exam में किसी ना किसी सिफ्ट में रोज किसी ना किसी सिफ्ट में यह question इस परकार का मिल जाएगा देखिए अगला question आप कर रहा है भारतिय मुद्रा के note कहां पर मुद्रित होते हैं यानि कि भारत में note की छपाई कहां पर होती है तो यह आपसे सिक्कों की ढलाई की बात मिन्ट यानि की टक्साल कहां पर है ठीक है तो टक्साल कहां पर है इंडिया में कोलकाता में है ये हैदराबाद में मुंबई में है और नोइडा में है टक्साल कहां कहां पर है चार जगां पर है हैदराबाद मुंबई कोलकाता और नोइडा ये चार जगहां पर है शिक्कों की ढलाई होती है इंडिया में चलिए चलते हैं अगले कोस्टिन की तरफ हमारा अगला कोस्टिन कौन सा है देख लेते हैं एक बार देखिये यहां पर पूश रहा है स्रिलंका की राजधानी तो स्रिलंका की राजधानी कौन सी है यहां पर आपसे कहरा है कॉलम्बो, कैंडी जेवर्धनापुर कोट और अनुराधापुरा तो C option में जो आपसे कहरा है जेवर्धनेपूरा कोट ये आपका बिल्कुत सही आंसर है, जैवर्धने पूरा कोट है, स्री लंका की राजधानी, मधवनी कला क्या है, मधवनी कला के बारे में आपसे यहां पर पूछ रहा है question, ए कह रहा है कहानी कहने की कला है, भी कह रहा है गुजरात की कला है, सी कह रहा है बिहार में प्रचलित एक बिहार के लोकनित्त की बात हुई है तो थोड़ी सी चीज़ें और देख लेते हैं हम लोक कला है ये तो बिहार का लोकनित्त के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं बिहार का एक लोकनित्त है काफी ज्यादा important है ये और एक है जात्रा कौन सा है जात्रा ये सारी चीजें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये काफी ज्यादा important है एक्जाम में काफी ज्यादा पूछी भी गई है इसी प्रकार के question आप से एक्जाम में दो तीन बार तो आपको याद हो जाएगा और अगर बात बिहार की हो रही है तो हम बात कर लेते हैं VALMI की निशनल पार्क कहां पर है यह आपका बिहार में वालमिकी wildlife century भी है बिहार में और हम बात करते हैं वाइल लाइफ सेंचुरी इसकी बात करें तो ये भी है आपका बिहार में पढ़ता है चलिए थोड़ा और देख लेते हैं आगे बढ़ते हैं माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाली पहली भारती ये महिला का नाम पूछा है पहली महिला का नाम पूछा है माउ आपको दिया गया है जंको तावी तो ये भी आपको दिया गया है बिल्कुल सही आंसर है आपका लेकिन अगर आप बात करते हैं बचेंद्री पाल की तो बचेंद्री पाल पांचवी दुनिया की पांचवी महिला थी जुन्हें ने वरेस्ट पर चड़ाई की थी लेकिन आ ये सारी चीजें आपको चाहिए इसलिए हम आप के लिए इस चीजों को ले करके आते हैं आप इस वीडियो को देखते रहे हैं देखिए ये साले वीडियो आप से previous year question कराने का सिर्फ यही मतलब है कि आप इन चीजों को देख लें आपको पता चल जाए अंदाजा लग जाए कि question कहां से पूछे गए हैं और कहां से पूछे जा सकते हैं ठीक है इसके बाद हम expected question की एक जो सिरीज है उसको चलाएंगे यहां पर ये खटम कर लेते हैं लार यहां पर कहरे हो यहां रोखले निंग का question है यहां रीजनी का कोस्टिन है यहां पर आपसे कह रहा है ये घ्रओन है कि कि से संब्द Congratulations सब्सक्राइब करना है कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला देखे 2015 ग्लोबल पीस इंडेक्स के अनुसार सबसे सांतिपूर देश की बात की गई है आपका इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है एकडम सही आंसर है अगर पीस इंडेक्स में भारत की बात करें तो वर्तमान में भारत का राइंक कौंसा है एक सो चालीस हुआ राइंक है पिछले साल भारत का राइंक कितना था एक सो तैटिस था और इस साल भारत का राइंक है एक सो चालीस अगला कोश्चन कह रहा है माले देश की राजधानी की आपसे पूछ रहा है माले किस देश की राजधानी है यह चीज़ आपसे पूछ रहा है यहाँ पर A option आपसे कहता है मौरिसस, B कहता है लच्छदीव, A option आपसे कहता है मौरिसस, B कहता है लच्छदीव, C कहता है माले किसकी राजधानी है, माले है माले है माले की राजधानी, C option आप पुल सही आंसर है, अगर आप बात मौरिसस की करते हैं, तो मौरिसस की राजधानी क्या है, इसकी है पोर्ट लूइस अगर आप बात करते हैं लच्छदीव की लच्छदीव की राजधानी है कावरत्ती और डी आप्षन में आप जो मलेशिया दिया गया है मलेशिया की राजधानी है कौला लामपुर ठीक तो इसी प्रकार से कोश्चन आपको करते रहना है चलिए दे सेटलाइट है हाइपोथेटिकल प्लैनेट है जो की मतलब आउटर साइड में है ठीक है तो ये डी आप्षन में आपसे जो कह रहा है बाहरी सौर प्रडाली में प्रस्ताविद एक बड़ा बरफीला ग्रा है ब्लैनेट नाइन सत्य में उजयते का अर्थ आपसे पूछ रह सत्य एक खजाना है ठीक है तो आपका जो सही आंसर है ये क्या है ये आपसन जो सत्य की ही विजय होती है ये बिल्कुल आपका सही आंसर है देखिए अगला और सत्य में उजयते लिया कहां से गया है सत्य में उजयते लिया गया है मुंड कुपनी सत्य से लिया गया है सत्य म नाम किया है, यह चार आप्सन आपको दिया गया है, मोगा दिशू, कमपाला, लुसाका और बुलेंगा, इसमें से युगांडा की राजधानी कौन सी है, तो B आप्सन में आपसे जो कहा गया है कमपाला, कमपाला है आपके युगांडा की राजधानी, अगर आप बात करते ह A option में जो दिया गया है मोगा दिसू तो मोगा दिसू किसकी राजधानी है ये है सुमालिया की राजधानी और आप लुसाका की बात करते हैं तो लुसाका है आपकी जांबिया की राजधानी ठीक है लुसाका की राजधानी जांबिया की राजधानी और D option में बुलेंगा जो दिया गया है ये बुलेंगा तो है यूगांडा में ही लेकिन ये यूगांडा का एक सहर है यूगांडा की ये राजधानी नहीं है ठीक तो राजधानी ये सारी चीजें काफी ज़्यादा इंपार्टेंट हो गई है देखे पिछले तीन कोस्चन इसी पेपर में पूछे जा चुके हैं देखे अगला कोस्चन जो कह रहा है ये कह रहा है पंचतंत्र दंत कथाएं किस के द्वारा रचित मानी जाती है यानि पंचत सर्मा जी ने लिखी थी पंचतंत्र के कथाओं की रचना की थी विश्नु सर्मा जी ने अब देखिए ये कोस्चन पूछा क्यों था ये भी सूचने वाली चीजे इन्होंने तो काफी पहले रचना कर दी थी लेकिन उसी समय विश्नु सर्मा जी की डेथ हुई थी इसी से कोस्चन पूछा जाता है करेंट से रिलेट करके ही चीजों को आजकल पूछता है ठीक है तो आप करेंट अफेर्स की वीडियो भी रोज देखा करिए क्योंकि करेंट से रिलेटेड चीजों को ही पूछ रहा है देखे कह रहा है आक्सी करण प्रतक्रिया में निमलिकित म की प्रक्रिया अब इलेक्ट्रान उत्सर्जित होगा निकलेगा तो इलेक्ट्रान की क्या होगी इलेक्ट्रान की होगी कमी बी आप्सन आपका बिल्गुल सही है इलेक्ट्रान की कमी होती है इलेक्ट्रान उत्सर्जन की प्रकिरिया होती है यह आपसी करण देखिए अगला question आपसे कह रहा है भारत की सबसे लंबी दूरी की रेलगारी किन station के बीच में चलती है कन्याकुमारी से बारामुला डिप्रुगड़ से नालिया डिप्रुगड़ से कन्याकुमारी पिरुननपुरंसे दिल्ली के दूरी तैय करती है और 12 राज्यों से होकर के यह ट्रेन जाती है देखे दोस्तों यहां पर हमने आपके साथ काफी कोश्चन आपके साथ कर लिए हैं देखें मिलते हैं वगले वीडियो में ऐसे ही कोश्चन को हम डिसकस करते रहेंगे इस पेपर में भी कुछ कोश्चन बाद पता चल जाएगा कि किस प्रकार के कोश्चन एकजाम में पूछे जाते हैं थैंक्यू गाइज पर वाचिंग और लिस्निंग वीडियो प्लीज डू लाइक और शेयर